हेलो, गुड इवनिंग, नमस्कार। Sunita Williams still stuck in space, यानी सुनीता विलियम भारत की बेटी, भारतवंशी, कल्पना चावला के बाद दूसरी महिला है जो अभी अंतरिक्ष में फंसी पड़ी है। अब यह अंतरिक्ष में क्यों गई, अंतरिक्ष में कहाँ गई, किस spacecraft से गई, क्यों वहां फंसी है, क्या वह वापस आएगी या नहीं आएगी, और यह जो स्पेस में गई इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन या ये space station क्या होता है, कई सारे कीवर्ड है जो एक एक करके हम समझने का प्रयास करेंगे। चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले न्यूज से। स्टारलाइनर spacecraft बोइंग का है, स्टारलाइनर spacecraft, इसी से सुनीता विलियम्स के साथ बुच विल्मोर और सुनीता विलियम कहाँ गई, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में, है ना, वहां पे गई। जो नासा एस्ट्रोनॉट है सुनीता विलियम्स, एक्चुअली गुजरात के रहने वाली है, इनके दादा वगैरह गुजरात में रहने वाले, हालांकि यह बहुत छोटी थी तबे ये चली गई वहाँ यूएसए अमेरिका। इसके साथ बच बिल मोर, बिल मोरे मोर जो international station, international space station में गए। यह जो रिटर्न होने का जो अभी तक 5 जून को यह यहां से उड़े और इनको रिटर्न हो जाना था 26 को, वहां से चल देना था इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन से, लेकिन वहां कुछ ऐसा टेक्निकल ग्लिच हो गया, उसके बारे में भी देखेंगे कि रिटर्न नहीं हो पाई। नेक्स्ट डेट बोइंग की तरफ से दिया गया 2 जुलाई को इंजीनियर उनका, लेकिन 2 जुलाई को भी रिटर्न नहीं आई। तो कई लोग ऐसा कयास लगा रहे हैं कि हो सकता है कि यह कल्पना चावला की तरह कभी रिटर्न ही नहीं हो पाए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, Technology बहुत आगे बढ़ चुका। कल्पना चावला 2003 में आईएसएस से यहीं से आ रही थी और रिटर्निंग में उनका इस सर्विस मॉड्यूल जो है आग लग गया, है ना। इनके ही, इनके भी सर्विस मॉड्यूल में कुछ खराबी आ गया, उसका भी देखेंगे सर्विस, सर्विस मॉड्यूल क्या होता है, यानी सेवा मॉड्यूल क्या होता है। क्लियर। यह जो मिशन है बोइंग का या प्राइवेट प्लेयर है नासा का, यानी प्राइवेट कंपनी है, और यह दूसरा प्राइवेट कंपनी है जो आदमी को इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में ले गया। दूसरा है, पहला कौन है? ऑफ कोर्स एलन मस्क का स्पेस एक्स का, जो 2020 में पहली बार क्रू को ले गए और 2012 में कार्गो के यानी सामान ले गए थे वहां। तो ये सक्सेसफुली ले गए, कई क्रू ले गए और ले आए वहां पे, इनमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ, लेकिन इनमें जो है दिक्कत आ गया है। चलिए अब यहां पे एक चीज आप समझिए, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन क्या है, ये एक नाम है स्पेस स्टेशन का। तो इंटरनेशनल इसलिए है कि कई कंट्री मिलके, 5 कंट्री मिलके इसको चलाते हैं, है ना, 5 कंट्री इसको मिलके चलाते हैं, इसका नाम इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है। क्लियर। देखिए यही दो हैं, विलमोरे साहब और हमारी सुनीता विलियम विलियम्स है, है ना। अब देखिए space station थोड़ा सा समझ लीजिए। अभी तक कई स्पेस Technology में आप प्लेलिस्ट में चेक कीजिएगा, जो उपग्रह यानी सैटेलाइट वाला जो न्यूज है CurrentAffairs, उसमें हमने क्या बताया कि यह अर्थ के चारों तरफ सैटेलाइट हम भेजते हैं, घूमता रहता है। अगर लो अर्थ ऑर्बिट में अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट भेजते हैं तो यह छोटा सा होता है, घूमते रहता है। जब इसका काम खत्म हो जाता है, पेलोड खत्म हो जाता है, छोड़ देते हैं, स्पेस डेब्रिज हो जाता है। इस तरह बहुत बड़ा spacecraft है ना, जो एनी टाइम इस लो अर्थ ऑर्बिट में घूमता रहे और इसमें एक घर बना हो, लेबोरेटरी बना हो, जो यहां से लोग जाए साइंटिस्ट जो और उसमें बैठे और अपना माइक्रो ग्रेविटी एक्सपेरिमेंट करे। क्योंकि जैसे आप ऊपर जाते हैं ना, ग्रेविटी कम होने लगता है, है ना, गुरुत्वाकर्षण बल, तो वहां बैठ के एक्सपेरिमेंट करे। जैसे अब ऐसा बताया जाता है कि बड़े बड़े ऑपरेशन में ज़्यादातर पेशेंट इसलिए मर जाते हैं कि खून का रिसाव होता है। अगर माइक्रोग्रेविटी इन्वायरमेंट में अगर ऑपरेशन किया जाए तो खून का रिसाव कम होता है, तो हो सकता है बड़े बड़े लोग आने वाला समय में इस तरह हो। तो इस तरह एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं, वहाँ पौधे उगाए जाते हैं, वहाँ बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं। तो अब यहाँ पे बैठे लोग एक्सपेरिमेंट करते हैं। यह क्या है, बहुत बड़ा spacecraft है जिसको space station भी बोलते हैं। यहाँ देखिए space station क्या होता है। space station एक बहुत बड़ा spacecraft होता है जो लो अर्थ ऑर्बिट में रहता है। Low earth orbit means earth surface से 2000 किलोमीटर तक के स्पेस को लो अर्थ ऑर्बिट बोलते हैं। क्लियर। और काफी दिन से उसमें एक्सटेंडेड पीरियड ऑफ टाइम में रहे। spacecraft क्या होता है, जो स्पेस में घूमे। स्पेस क्या होता है, कर्मा लाइन के ऊपर मीन सी लेवल से 100 किलोमीटर के ऊपर स्पेस बोलते हैं और नीचे वाले को एयर बोलते हैं। यानी ये इसमें जो घूमता है एयरक्राफ्ट है, इसमें जो घूमता है spacecraft है। तो या या नॉर्मली 400 किलोमीटर तक सारे space station होते हैं। अगर आईएसएस की बात करें तो 360 किलोमीटर तक है। और यहां पे यह लगभग 25,000 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से घूमता है। क्लियर। यानी एक बहुत बड़ा लेबोरेटरी होता है स्पेस में, जिसमें एस्ट्रोनॉट जाते हैं, वहां पे कुछ दिन, कुछ वीक, कुछ दिन, कुछ महीने रुकते हैं, एक्सपेरिमेंट करते हैं माइक्रोग्रेविटी में और वहां से नीचे आ जाते हैं। फिर जैसे हमारा सुनीता विलियम 8 दिन के लिए ही गई थी, अभी तक फंसी हुई है। अगर space station की बात करें तो पहला space station जो स्पेस में भेजा गया था वह है स्काईलैब, यूएसए के द्वारा, जो 24 वीक ही रहा, उसके बाद समुद्र में गिर गया 1973 से 1974 के बीच। दूसरा स्टेशन यूएसएसआर द्वारा भेजा गया मीर, जो 1986 से 2001 तक रहा, है ना। अब मीर जो है first modular space station. Modular means क्या होता है, एक चेसिस पहले भेज दिया गया वहां पे और बाद में जाके उसमें जोड़ दिया गया मॉड्यूल, जैसे सर्वे इसमें बैठ के डाइनिंग होगा, इसमें एक्सपेरिमेंट करेंगे, इसमें लेबोरेटरी होगा, है ना। उसके बाद में आईएसएस है उन्नीस से में वहां पे स्थापित हुआ और लगभग 2000-2001 से काम करना शुरू कर गया। अभी तक अढ़ाई सौ एस्ट्रोनॉमर वहां साइंटिस्ट जाके अपना एक्सपेरिमेंट कर चुके हैं। इसमें पांच कंट्री मिलके इसको इस्टेब्लिश किया है, नासा, रॉसकॉस्मस रशिया, जक्सा, ईएसए और कनाडा। इसे स्पेस स्पेस अपेक्स इंस्टीट्यूशन का नाम है, जिस तरह हमारा इसरो। पांच मिलके वहां पे काम करते हैं, जो ऐसा माना जाता है 2030 में यह रिटायर हो जाएगा। यहीं पे सुनीता विलियम फंसी है। क्लियर आया बात समझ में? अब देखिए मॉड्यूलर क्या होता है, एक चित्र से देखिए। मॉड्यूलर इस तरह होता है, या, या सोलर पैनल लगे होते हैं जो वो एनर्जी देता है, और इसी में बैठ के लोग अपना एक्सपेरिमेंट करते हैं। इसी में सुनीता विलियम फंसी हुई है। क्लियर? अब देखिए कैसे असेंबल होता है। अब हम आते हैं कि स्टारलाइनर जो क्रू फ्लाइट है, जो स्टारलाइनर से गई है हमारी सुनीता विलियम, वह spacecraft है क्या एक्चुअली? देखिए उसका नाम है C S T hundred Starliner, Boeing company का है जो एरोप्लेन वगैरह बनाता है। ये space capsule है। कैप्सूल मीन्स क्या होता है, या आर एल वी है, रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल। जैसे हमारे पास पुष्पक है, ये जाएगा, आदमी को छोड़ेगा, फिर आ जाएगा, है ना, वहां पे डॉक रहेगा, फिर आदमी को लेके वहां से आ जाएगा। तो स्टारलाइनर spacecraft जो है यह डेवलप हुआ है नासा का कमर्शियल क्रू प्रोग्राम के तहत। एक्चुअली क्या हुआ, नासा के पास खुद जो space capsule थे वह पांच थे, लेकिन 2011 में उन्होंने बंद कर दिया, है ना। जैसे उनका सबसे पहला जो था चैलेंजर था, चैलेंजर जो है दो हजार उन्नीस सौ छियासी में दुर्घटनाग्रस्त हुआ। उसके बाद कोलंबिया जो 2003 में घटनाग्रस्त हुआ, घटना दुर्घटनाग्रस्त हुआ, जिसमें हमारी कल्पना चावला थी जो मर गई। उसके बाद में तीन के सही सलामत थे, जैसे इंडेवर था, डिस्कवरी था, अटलांटिस था, ये सबको उन्होंने 2011 में रिटायर कर दिया, यानी खुद को सारे स्पेस शटल को रिटायर कर दिया। उसके बाद रसिया का सोयुज रॉकेट से अपने एस्ट्रोनॉमर को भेजने लगा। उसके बाद में प्राइवेट सेक्टर से अपना कोलैबोरेशन करने लगा, जिसमें पहला जो कोलैबोरेशन हुआ स्पेस एक्स के साथ, बोइंग के साथ, जिसमें स्पेस एक्स है 2012 में कार्गो भेजा, यानी सामान भेजा आईएसएस में, और 2020 में पहली बार ह्यूमन को भी स्पेस में वह भेजा। और यह दूसरा है क्या, कौन, बोइंग स्टारलाइनर spacecraft.
क्लियर। तो यह क्या होता है, इसमें स्टारलाइनर में सात पैसेंजर बैठते हैं, जिसमें क्रू हो गया, कार्गो हो गया, जो लियो मिशन लियो में ही है, और यह दस बार रीयूजेबल हो सकता है, यानी दस बार जाके आएगा। उसके बाद में छः महीने में इसको कुछ पार्ट जो है फिर चेंज करने पड़ते हैं या असेंबल करने पड़ते हैं। क्लियर। इसी से गई है हमारी सुनीता विलियम्स। अब देखिए space capsule इस तरह का होता है, या इस पे लगे रहते हैं, इसी में हमारे एस्ट्रोनॉमर बैठते हैं और ऐसे रॉकेट की तरह वहां पे जाते हैं, उस space station में डॉक हो जाते हैं, इसमें अंदर चले जाते हैं अपना, और जो इसका जो सर्विस मॉड्यूल जो नीचे वाला होता है यहीं पे वेट करते रहता है इनका, है ना, डॉक हो जाता है, या अगर ज़्यादा दिन को हो तो नीचे आ जाता है, फिर जाता है, और फिर सर्विस मॉड्यूल जो है इसमें इन करती है और फिर यहाँ पे आ जाता है। तो सर्विस सर्विस मॉड्यूल जो है इसमें कुछ फ्यूल रहता है, यहीं पे डॉक हुए रहता है, यहीं पे घूमते रहता है या डॉक कहीं पे रुक जाता है। आए बात समझ में? चलिए अब हम आते हैं कि स्टे स्टारलाइन spacecraft जो है अभी स्पेस में क्यों है, क्या कारण है कि सुनीता विलियम फंसी हुई है वहां पे। देखिए दो कारण है। ऐसा बोइंग जो है इसका स्टारलाइनर जो है मई से ही टेस्ट हो रहा है, कई बार पोस्टपोन्ड हुआ, उसके बाद में गया। जब यह अपना उड़ान पांच जून को भरा भी था उस समय भी इसका जो वॉल्व था वहां पे बजिंग साउंड आ रहा था, फिर भी इन्होंने उड़ान भर दिया। कई न्यूज़पेपर तो ऐसे दिखाए हैं कि जानबूझ के सुनीता विलियम को मारने के लिए उन्होंने इस खराब spacecraft को भेजा। वहां पे spacecraft में बताया हूं कि फ्यूल जो है वहां ऑक्सीजन नहीं होता है तो उसमें ऑक्सीडाइजर का यूज करते हैं। तो ऑक्सीडाइजर को लिक्विड फ्यूल यूज करते हैं। तो ऑक्सीडाइजर को क्या होता है, किसी पाइप के थ्रू या वॉल्व के थ्रू फ्यूल में मिलाते हैं। अगर इसको बंद कर दे तो फ्यूल बंद हो जाएगा, अगर इसके चालू कर दे तो फ्यूल चालू हो जाएगा। तो इससे क्या होता है, स्पीड कई बार ज़्यादा करने पड़ते हैं, कई बार कम करने पड़ते हैं, है ना, मोड़ने के लिए। तो उस समय ऑक्सीडाइजर का जो वॉल्व था उसको वह अच्छी तरह नहीं था, वहां पे ऑडिबल बजिंग हो रहे थे, फिर भी इन्होंने भेज दिया। तो पहला तो कारण हो गया कि फ्लो ऑफ ऑक्सीडाइजर सही से नहीं है, रिस्पॉन्सिबल है उसका। दूसरा कारण जो सर्विस मॉड्यूल होते हैं जिसमें हमारे एस्ट्रोनॉट बैठती हैं, जैसे सुनीता विलियम बैठे हैं और विलमोरे बैठे हैं, उसमें क्या हो जाएगा, हीलियम रहता है गैस। हीलियम क्या करता है, बाहर जो स्पेस में बहुत प्रेशर होता है तो हीलियम क्या करता है कि जो रॉकेट को प्रेशराइज करता है और जो भी उसका स्ट्रक्चरल इंटीग्रिटी रहती है ना, स्ट्रक्चर होता है, उसको पिचकने नहीं देता है, अच्छी तरह रहता है। नहीं तो उसमें क्या होगा, हमारे जो एस्ट्रोनॉमर है वह पिचक जाएंगे उसी में। इसके अलावा मनूवरिंग घुमाने वगैरह में भी काम आता है, तो हीलियम लीक हो रहा है। तो दो कारण है, एक तो ऑक्सीडाइजर का फ्लो का अच्छी तरह रेगुलेट रेगुलेटिंग नहीं हो रहा पा रहा, उसमें भी दिक्कत है, वॉल्व में दिक्कत है, और दूसरा सर्विस मॉड्यूल जो है, सर्विस मॉड्यूल जो है जिसमें बैठते हैं लोग, वहां पे क्या है कि हीलियम का लीक हो रहा है।
ऐसा अभी तक बोइंग के तरफ से, उनके मैनेजर के तरफ से इस तरह बताया गया है ना। ठीक, अब हम आते हैं कि क्या सुनीता विलियम वहीं पे रह जाएगी, कभी वापस नहीं आएगी, क्या होगा। आप देखिए, जो भी spacecraft वहां पे डॉक्ड है वह 45 दिन तक रह सकता है, वहां उतना है, वहां पे फ्यूल वगैरह है, क्लियर। इसके बाद अगर वहां पे फंसी रहती है वो, तो क्या होगा कि आईएसएस में सप्लाई किया जाएगा मटेरियल का, जो भी उनको जरूरत है, है ना, और वह beyond that ISS supply other material जो कि कई महीने तक चले। कई न्यूज़पेपर में ऐसा बताया गया है कि वहां पे सुनीता विलियम जो उस स्टेशन को साफ सुथरा कर रही है अभी, वह डरी हुई नहीं है। तो इस तरह कोई ज्यादा डरने की जरूरत नहीं है, कोई इमीडिएट तत्कालीन अ, अ, कोई इस तरह का डेंजर नहीं है, खतरनाक नहीं है अ, वो सिचुएशन वो दोनों एस्ट्रोनॉट के लिए, है ना। अगर वह सेफ्टी, अगर सेफ्टी कंसर्न की बात करें तो वहां पे सर्विस मॉड्यूल अगर खराब है तो दूसरा सर्विस मॉड्यूल भी भेजा जा सकता है, जैसे स्पेस एक्स का ड्रैगन है spacecraft, उसको भेज के उनको बुलाया जा सकता है spacecraft से, कोई बड़ी चीज नहीं है। लेकिन बोइंग चाह रहा है कि नहीं, अगर सर्विस मॉड्यूल जो खराब है उसको सिंगल भी बुलाया जा सकता है और यहां से ड्रैगन को भेज के सुनीता विलियम को बुलाया जा सकता है। लेकिन बोइंग के अनुसार कि अगर यह कैप्सूल आता है तो यह जल जाएगा spacecraft इन्वायरमेंट में, चूंकि हीलियम लीक हो रहा है, है ना, तो पता नहीं चलेगा कि एक्चुअली इसमें खराबी क्या है, तो अगले मिशन में उसको ठीक किया जा सकता है, है ना। यानी इसके नेचर को, प्रॉब्लम के नेचर को समझा नहीं जा सकता, इसीलिए इस तरह का उन्होंने वहां पे डिले किए हुए हैं, जो कि इसको नेक्स्ट मिशन में इस्तेमाल किया जा सकता है अगर इसके प्रॉब्लम को हम समझ गए तो। क्लियर। नहीं तो कोई बड़ी चीज नहीं है, कोई और जाएगा सर्विस मॉड्यूल, रॉकेट उनको ऊपर से ला सकता है। Clear. So this is all about the news. यही है हमारी सुनीता विलियम, आ जाएगी, भारत की बेटी है, जरूर आ जाएगी। सो, इसका पीडीएफ हमारा Telegram channel TiwariGeneralStudy से आपको मिल जाएगा, वहां से देख लीजिएगा, उसको भी ज्वाइन कर लेंगे। और अगर यह इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे, हमको कमेंट करके जरूर बताएंगे। So thank you, have a good day and happy learning. Thank you very much.